हेलो दोस्तों, नमस्कार, गुड मॉर्निंग सभी माताओं भाई बहनों को मेरा प्यार भरा राम राम। कैसे हैं आप लोग? आशा है आप लोग बहुत बहुत अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। हमारे न्यू ब्लॉग में आप सभी का स्वागत है। जितने साथी हमारे वीडियोस को देख रहे हैं, ईश्वर से प्रार्थना है सारे साथी स्वस्थ रहें, मस्त रहें, अपने जीवन में यूं ही आगे बढ़ते रहें, तरक्की करते रहें। तो दोस्तों, हो गई है सुबह की शुरुआत और हमारी शुरुआत हो रही है झाड़ू लगाने के साथ। और आज डेट है 22 नवंबर और दिन है बुधवार की सुबह का टाइम है। और अब तो सर्दी बहुत ज़्यादा बढ़ गई है। दो तीन दिनों पहले जो है इतनी ज़्यादा ठंडी नहीं थी, लेकिन दो तीन दिन से हवा बहुत ज़्यादा चल रही है तो बहुत ज़्यादा सर्दी बढ़ गई है, बहुत ही ठंडी आ गई है। तो अब तो आग जलाने का टाइम आ रहा है लगभग में, क्योंकि अभी बहुत ज़्यादा हफ्ते भर और ना जही नहीं जलेगी, लेकिन अब फिर जो जलने लगेगी क्योंकि इतनी ज़्यादा ठंडी आ गई है। बस अब ये दिसंबर जनवरी भर बहुत ज़्यादा ठंडी होगी, उसके बाद में फिर थोड़ा यहाँ पर कम हो जाएगी। और कहीं-कहीं पर बहुत ज़्यादा ठंडी हो रही थी, लेकिन अभी यहाँ पर कम हो रही थी, दो तीन रोज़ से ज़्यादा होने लगी है। तो झाड़ू हमारी लग चुकी है और अब चलते हैं नहाने के लिए, पानी भर लेते हैं और उसके बाद में नहाएंगे। और सुबह जल्दी उठने से यही फ़ायदे रहते हैं, जल्दी काम हो जाता है। तो यहाँ पर देखिए आ गए हैं और बाल्टी वगैरह जो है मांज के इसमें पानी भर लेंगे, क्योंकि अभी लाइट आ रही, सारे बर्तन धुल लिए हैं और पानी भर लेंगे, नहीं तो अब लाइट जाने ही वाली है। सुबह चली जाती है साढ़े पाँच बजे तो लाइट चली जाती है। और बर्तन कुछ टिफ़िन वगैरह जो थे तो इनको उठा के रसोई में रख देंगे और फिर नहाएंगे।
सोया मेथी शाम को हमने कट करके रख दिया था और आलू रह गई थी तो इनको जो है छील के रख देते हैं। और मम्मी भी उठ गई हैं बाहर, जो है जानवरों के लिए झाड़ू वगैरह लगा रही हैं, उनके नीचे साफ़ कर रही हैं बाहर। और हमारी इधर आलू बस छील के नहा लेते हैं। तो लाइट हमारी जा चुकी है, तो पानी हमने भर लिया था तो आराम हो जाती है, नहीं तो फिर दिक्कत हो जाती है और नल से पानी फिर थोड़ा थोड़ा निकलता है। तो इधर नहा करके आ गए थे तो हमारी पक रही है चाय और मम्मी के लिए रख दिया है पानी, तो इनके लिए पानी भी गर्म हो रहा है। और इधर जो है मम्मी भैंस लगा रही हैं, यानी कि धार निकाल रही हैं। और फिर इधर जो है आ गए हैं, सब्जी छौंकने जा रहे हैं। चाय हमारी पक चुकी है और पानी भी गर्म हो चुका है, तो सब्जी छौंक देंगे। तो मसाला तो आज पीसा नहीं है, ऐसे ही डालेंगे। लहसुन जो है हरी मिर्च कट कर लिया है, थोड़ा सा जीरा डाल दिया है और लहसुन मिर्च और ज़रा सी हल्दी डाल देंगे। और सारे मसाले मसाले डालने के बाद में आलू डाल दिया है। और ये आलू वगैरह सारी हमने पहले ही धुल के कट कर लिया था। और यहाँ पर सोया मेथी कल हमने धुल के रख दिया था, शाम को कट कर लिया था। और ये नमक जो है डाल देंगे, नीचे डाल दिया है तो ये गल जाएगा। छोटा छोटा था और नीचे डाल दिया है तो हल्का सा भाप में गल जाता है। तो देखिए सब्जी हमारी बन के रेडी हो चुकी है। तो इसको और शाम को हमने पराठे बनाए थे तो तवा वगैरह नहीं धुला था, इस वजह से ज़्यादा काला दिख रहा है। और फिर बाबू के लिए टिफ़िन तैयार कर दिया था और थोड़ी सी रोटियां सेकी थी, बाकी का आटा हमने उठा के रख दिया था। और मम्मी भी नहा चुकी हैं तो वो चाय पी रही हैं रसोई में। हम आ गए हैं इधर, तो इन बाबू को तैयार कर देते हैं। तो इनको तैयार कर दिया है, तेल की मालिश भी लग कर दिया है और काजल वगैरह लगा दिया। तो तेल अब ठंडी भर वही लगाएंगे जो हमने पकाया था, सरसों का तेल, और उसी में जो है मेथी वगैरह और लहसुन अजवाइन डाल के जो पकाया था, तो वही तेल अब ठंडी भर लगाएंगे।
तो यहाँ पर कह रहे हैं खुजली हो रही क्योंकि मिट्टी का तेल सर्दियों में सर में और हाथ पैर में लगा देते हैं तो हो वो डैंड्रफ जैसा हो जाता है, तो वही खुजली हो रही थी। तो हमने कहा वो सही हो जाएगी। तो फिर जा रहे हैं स्कूल क्योंकि इनको टाइम इनका हो गया है। तो यहाँ पर मम्मी देखिए चाय पी रही हैं और और इस जगह पे जो है थोड़ा बोरी वगैरह ज़्यादा रखी हैं, तो आप लोग प्लीज़ ध्यान मत देना क्योंकि एक बोरी गेहूं की रख ली गई है धुलने के लिए। अब और जो है चोकर भैंस के लिए रखा, इसी वजह से उस जगह पर थोड़ा लगता है कि हाँ सब कुछ जमा हो, है। और यहाँ पर देखिए इनका भी टिफ़िन हमने पैक कर दिया था और ये जा रहे हैं, इनका टाइम हो गया है। उसके बाद में फिर से आ गए जो बाकी का आटा बचा हुआ था तो इसकी रोटियां बना लेंगे। तो इनको जो है टिफ़िन के लिए वो पतली वाली हमने बना दिया था बेलने से, और अब बनाएंगे सोया मेथी के साथ हाथों वाली रोटी और थोड़ी रोटी बनाया था तो गर्मा गर्म खाया भी था इन्होंने। और उसके बाद में इधर जितना आटा हमारा रह गया है तो थोड़ी नाना के लिए तो बेलने से हल्का बना दिया है क्योंकि ये वाली रोटी थोड़ा सा टाइट हो जाती है, मतलब इतनी ज़्यादा टाइट नहीं होती, लेकिन नाना जी की हमारी बिल्कुल दांत नहीं है, इस वजह से ये वाली अब चाहे जितनी नर्म चीज़ हो लेकिन फिर भी वो टाइट ही लगती है। तो बेलने वाली हल्का सा मोटी बना देते तो गर्मा गर्म अच्छे से खा लेते हैं। तो यहाँ पर एक रोटी हमारी बन चुकी है, तो इसको पका लेते हैं। तो दोस्तों रोटी हमारी बन चुकी है और थाली भी लग चुकी है। आप लोग भी आ जाइए साथ में गर्मा गर्म हाथों वाली रोटी, टेस्टी टेस्टी। और खाने का चूल्हे का खाना तो एकदम अलग होता है, अगर मन नहीं होगा आपका फिर भी आप खाएंगे रोटियां। तो यहाँ पर देखिए हम खाने ही जा रहे थे, तब तक नाना जी ने आवाज़ दिया कि हमको बाहर जाना है। तो दोस्तों थाली हमने रख दिया था और नाना को चले गए थे बाहर। तो हमने कहा चलो, क्योंकि नाना ने खाना खा लिया था, तो जब खाना खाते हैं तो इनको बाहर जाना होता है। तो फिर वही आ गए हैं और काफ़ी टाइम लग जाता है क्योंकि पकड़ा के इनको ले जाना होता है शौचालय तक और फिर वहाँ से लाना भी होता है। तो हाथ धुला देते हैं तसले में और पानी डाल देंगे बाहर नाली में।
तो नाना थोड़ी देर बैठे थे कुर्सी पर और उसके बाद में अब इनको ले चलते हैं बिस्तर पर, क्योंकि ज़्यादा देर नहीं बैठ पाते हैं। तो वाकर लेके चलेंगे और उठाना पड़ता है क्योंकि उठ नहीं पाते हैं। तो हमसे अकेले शरीर जब ढीला होता है तो उठते नहीं, जैसे चारपाई पर होते हैं तो पीछे से खड़े होकर के ऊंचे से अगर उठा दो तो उठ जाते हैं। तो काफ़ी कोशिश करने पर नहीं उठ रहे थे, तो हमने कहा नाना अपने हाथ थोड़ा सा ज़ोर लगाइए तभी उठोगे। तो देखिए अब उठे हैं, क्योंकि नहीं बनता है और घर पे कोई था नहीं, मम्मी चली गई थी खेत, तो घर पे कोई नहीं था, तो इस वजह से जब अंकित होते हैं तो उठा देते हैं, दोनों लोग पकड़ के जैसे हम लोग उठवा लेते हैं तो उठ जाते हैं। वैसे शरीर जब ढीला हो जाता है तो बिल्कुल जोर नहीं लगता है। तो यहाँ पर नाना हमसे कह रहे थे कि बिटिया बुढ़ापा ना आए, क्योंकि और सब तो ठीक है, हमारी सभी लोग बहुत ज़्यादा सेवा करती हो और सिर्फ हम अपने शरीर से ही बहुत ज़्यादा परेशान हैं। तो हमने ना हमने कहा नाना क्या किया जाए, क्योंकि अपने हाथ में हो तो यही कहें कि हम ऐसा नहीं करने देंगे, ऐसा नहीं अपने शरीर को होने देंगे, लेकिन ये सब तो अब भगवान के हाथ में है। बहुत ज़्यादा सच में बहुत दिक्कत होती है बुढ़ापे में, क्योंकि बहुत सब कुछ हमारे नाना की यानी सारी सेवाएं बहुत ही अच्छे से होती हैं और हम सभी लोग बहुत ही केयर करते हैं, जहाँ भी रहते हैं मौसी लोग भी सब लोग बहुत अच्छे से रखते हैं। सिर्फ नाना जी अपने जो है सारी सुविधाएं हैं और सब कुछ है, सिर्फ जो है उनको अपने शरीर से परेशानी है, क्योंकि उम्र बहुत ज़्यादा हो रही है। लगभग में अब ये एक सौ पाँच साल से कम नहीं होंगे, क्योंकि मेरी शादी में ये सौ साल के बता रहे थे नाना कि हम सौ साल से ऊपर हैं और अब पाँच छः साल तो हो ही गए होंगे। तो बहुत ज़्यादा और दवाइयों की वजह से बहुत ज़्यादा कभी-कभी चिड़चिड़ापन भी हो जाता है। बहुत ज़्यादा दवाइयाँ तो आप लोग देखते ही हैं, बहुत ही ज़्यादा खानी पड़ती है और इतनी ज़्यादा और सुविधाएं तो सारी हैं, और पैरों में सूजन की वजह से चप्पल नहीं आते हैं। तो यहाँ पर देखिए आ गए हैं, फिर पुताई कर लेते हैं चौके की, क्योंकि चौके की पुताई करने के बाद में शाम को कुछ हल्का फुल्का बनाना है, तो इस समय अब सर्दी भर यही रहेगा। कभी-कभी होगा कि शाम को कुछ बनेगा नहीं तो फिर हल्का फुल्का जैसे बनना है तो दोपहर में चौके की पुताई हो जाती है, तो शाम को खाना ऐसे ही बन जाता है। क्योंकि जब कोई चीज़ वैसी बनती है तो फिर पुताई नहीं होती है, तो शाम को तो दोपहर में कर लेते हैं। तो आज जो है पुताई ज़्यादा नहीं करने वाले थे, लेकिन फिर हमने कहा कर देते हैं, क्योंकि खाना वगैरह जहाँ तक रखो बनाओ, वैसे खाता यहाँ पर कोई नहीं है रसोई में, लेकिन खाना वगैरह जैसे बनाओ और कच्चा खाना बनता है तो पुताई तो करना ज़रूरी ही रहता है, चाहे रख दो खाना या फिर बनाओ तो जूठा हो ही जाता है। और यहाँ पर कल हमारे यहाँ कुछ थोड़ा सा काम है, तो इस वजह से ये पुताई हमने दीवार की किया था दीपावली में, तो हमने कहा चलो इसको भी कर देते हैं, ये बाहर की है किचन वाली, तो इसकी भी पुताई कर देते हैं, क्योंकि पर्दा पड़ा तो रहता है लेकिन फिर भी अच्छा नहीं लगता है। तो पुताई हो जाएगी तो और क्लीन हो जाएगी और बाहर से अच्छी दिखने लगेगी। वैसे भी अभी पुताई किया था तो बारिश तो हुई नहीं तो ख़राब नहीं हुई है, लेकिन फिर भी हमने कर दिया है। तो दोस्तों चौके की पुताई हमारी हो चुकी है और आज का वीडियो कैसा लगा, आशा करती हूँ आप सभी दोस्तों ने फुल एंजॉय किया होगा। और वीडियो ज़रा सा भी पसंद आ गया हो तो प्लीज़ जिन्होंने अभी तक लाइक नहीं किया है तो लाइक ज़रूर कर लें और एक प्यारा सा छोटा सा कमेंट भी कर लिया करें। और जो भी भाई बहन हमारे चैनल पे न्यू आए हुए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में एक अच्छे से व्लॉग के साथ, तब तक आप लोग खुश रहिए, अपना ध्यान रखिए। आप सभी दोस्तों की फूलों की बगिया यूं ही महकती रहे, हमारी भगवान से यही हमेशा प्रार्थना रहती है। तो देखिए पुताई हो चुकी है, अब बनाने जा रहे हैं खाना। तो दोस्तों मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में एक अच्छे से व्लॉग के साथ, तब तक दीजिए मुझे इजाज़त। नमस्कार।